Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Limitation of Nicole Prism इस प्रिवीज वीडियो में हम पढ़े चुके है Nicole Prism क्या होता है? यह कौन से principle के ओपर waste है? इसकी construction और इसकी working इस वीडियो में हम limitations की बात करेंगे सबसे पहले हम थोड़ा से revise कर लेते हैं प्रेविएस वीडियो में कैसे इसकी वर्किंग को समझा था यह आपका कोई निकॉल प्रिजम है एडाश भी सी डी डाश यह आपकी कोई सोर्स ऑफ लाइट है जो इस निकॉल प्रिजम के इस फेस के उपर फॉल कर दिया है ठीक है अब देखिए जब यह रे ऑफ लाइट इ यह इस कनेड़ा वालसम की जो फिल मैं जाँ कनेड़ा गया कि टॉलटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण वापस रिफ्लेक्ट करती है ठीक है यहां और ही मिलती है जो इस में से पास हो जाती है जो कि प्लेन बजैघ उती है तो इस तारह थि encam? अनॉरचल ऑम सपर दिया इसके limitations क्या होती है देखिए आपको इतना तो पता है कि जो यह ore है जो यह ore है इसके साथ इस Canada Palsam की film के साथ जे critical angle से ज्यादा इंगल बना रही है तब यह वापस reflect होती है निकल प्रिजम का main काम क्या होता है इस ore को eliminate करना ठीक है यह polarizer की तरह हम से काम करवाते हैं जा किसी unpolarized light को plane polarize करने के लिए हम इसका use करते हैं तब हमारा जो main मक्सद होता है इस ore को eliminate करवाना तो ore तभी ही eliminate करेगी जब यहां total internal reflection ह जब होगी जब इस ore का जो angle है incident angle है इस Canada walsam की layer के साथ वो critical angle से ज्यादा होगा critical angle कितना होता है 69 degree तो ore का critical angle है जो यह angle बनाएगी वह 69 से ज्यादा होना चाहिए तब ही यह अपने ही medium में वापस reflect करेगी ठीक है तब ही यह इसमें से पास नहीं होगी ठीक है तब क्या होगा यह अपने medium में reflect करेगी और इस nickel prism से eliminate हो जाएगी यही में इनकाम होता है ठीक है तो मान लेते हैं यह कोई आपका angle है कोई particular angle है BMS जिस पे आपने इस unpolarized light को इस prism के ओपर fall करवाया है ठीक है वो particular angle आपको बताऊं कितना होना चाहिए 14 degree होना चाहिए ठीक है जो यह angle है इस angle पर इस light को इसके ओपर fall करवागे निकॉल प्रिजम के ओपर वो आपका 14 degree के आसपास होना चाहिए 14 degree से यह बहुत ज्यादा कम हो जाता है तो उस case में क्या होगा और यह 14 degree से बहुत ज्यादा हो जाता है उस case में क्या होगा ठीक है वो हम पहले discuss करेंगे तो अब मान ल light को इस निकॉल प्रिजम के ओपर ऐसे fall करवाया है कि जो आपका angle है इस रे का इस निकॉल प्रिजम के साथ वो बहुत ज्यादा कम है ठीक है इस particular angle से तब क्या होगा जो रे है कौन सी रे यह ओ रे यह ओ रे जब इस कनेड़ा बालसम की layer के साथ strike करेगी ठीक है इसके ओपर fall होगी तब यह critical angle से कम angle पर fall होगी ठीक है हमें तो इसकी total internal reflection करवानी है न बट और total internal reflection के लिए क्या चाहिए 69 डिग्री के angle से ज्यादा angle पर fall होनी चाहिए इसके ओपर बट जह हम 14 डिग्री से इस light को इस निकॉल प्रिजम के ओपर 14 डिग्री से बहुत कम angle पर fall करवाते है तो जो इसके ओपर fall होगी वो 69 डिग्री के angle से कम angle पर fall होगी और जो 69 डिग्री के angle से कम angle पर fall हो रही है मतलब कि critical angle से कम angle पर fall हो रही है तो उस case में यह इस कनेटा बालसम से total internal reflection को शो नहीं करेगी बलकि यह इसमें से पास हो जाएगी क्योंकि total internal reflection ही तो करवाना है हमें और एका तांकि यह अपने ही मीडिया में वापस reflect back हो जे बट यह इस case में ऐसा नहीं करेगी यह वाला जो angle है जो इस light का जो incident angle है इस face के साथ निकॉल प्रिजम के वह बहुत ज़्यादा कम होगा 14 डिग्री से बहुत ज़्यादा कम होगा तो यह और है यह टोल इंटरनल इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं करेगी यह यह यहां 69 डिग्री के angle से कम angle पर इसके उपर fall करेगी यह ज़्यादा अंगल पर fall करती तभी total internal reflection होती बट यह 69 डिग्री से कम angle पर इसके उपर fall करेगी इसका मतलब यह इसमेंसे पास हुजाएग यहां टोटल इंटरनल रिफ्रेक्शन नहीं होगा यहां रिफ्रेक्शन ही होगी ठीक है रिफ्रेक्शन करके रिफ्रेक्ट होगे इसमें से ट्रांस्मिट हो जाएगी बट हमें तो इसक्वारी भी निट करवाना है निकॉल प्रिजम का काम तो यह है ठीक है तो इसलिए हमें 14 degree के पास-पास सी angle को रखना पड़ता है उससे कम ना हो तो यह एक limitation है इस नहीं call prism की दूसरा जो 14 degree से बहुत ज़्यादा angle हो जाता है ठीक है 14 degree से इस light का angle किसके साथ इस prism के face के साथ ठीक है मतलब यह वाला angle 14 degree से बहुत ज़्यादा हो जाता है हम इस light को ऐसे fall करवाते हैं इस prism के उपर कि जो यह angle इसके साथ बनाएगी वो 14 degree से ज़्यादा हो जाता है तो उस case में क्या होता है जो यह e ray होती है इस e ray का refractive index ज़्यादा होने लग जाता है इस caneda balsam से देखिए आपको मैंने इससे previous video में बताया था working में कि जब इस caneda balsam का refractive index ज़्यादा होगा ठीक है और जो यह ray आ रही है e ray इसका refractive index कम होगा तो उस case में यहां reflection हो जाती है ठीक है मतलब इसका मतलब क्या है कि जो यह caneda balsam है यह denser medium की तरह act करेगा और जो यह e ray है यह rarer medium की तरह act करेगी और जब ray rarer medium से dancer medium में जाती है तो वहां जो total internal reflection है वो नहीं होता total internal reflection होने के लिए क्या जुरूरी है कि जो आपकी ray वो dancer medium से rarer medium की तरह आनी चाहिए dancer medium से rarer medium की तरह आनी चाहिए बट यहां हम angle ऐसा fall करवाते हैं मरकि light हम ऐसे fall करवाते हैं कि जो यह angle बनाएगी इस prism के साथ वो 14 degree से बहुत ज्यादा angle बनाएगी तब जो यह caneda balsam की जो layer है इसका refractive index है वो कम होने लग जाएगा और जो यह e ray है इसका refractive index बढ़ने लग जाएगा जिसका refractive index जादा हो रहा है जो यह यहां से आ रही है इसका refractive index बढ़ रहा है और यह caneda balsam का तो फिक्स दी रहेगा वन पॉइंट 55 तो मतलब कि हम क्यांकि यह यह से यह कम होता जाएगा जैए यह इडिका बढ़ रहा है तो तो इसका मतलब रहा है कहां से कहां इंडेक्स है वो और एक जितना ही होता जा रहा है क्योंकि और एक जो refractive index था वो क्या था वो इस caneda balsam की फिलम से ज्यादा था ठीक है जिसके कारण यहां total internal reflection होई क्योंकि dancer medium से rarer medium में हो रहे गई ठीक है जिसके कारण total internal reflection होगी ठीक है जबकि जो इरे थी पहले उसका refractive index क्या था कम था caneda balsam का ज्यादा था इसलिए rare medium से dancer medium में जा रही थी और rare से जब dancer medium में light जाती है तो इंटरन रिफ्लेक्शन नहीं होती ठीक है इसलिए रे ट्रांसमीट होगी थी इसकी total internal reflection नहीं होई थी बट जे हम यहां एंगल ऐसा लेते हैं हमकि इस light को unpolarized light को इस Nicole prism के उपर ऐसे fall करवाते हैं कि जो यह angle है यह 14 degree से ज्यादा है तो उस case में जो यह e ray है इसका refractive index बढ़ जाएगा ठीक है caneda balsam से भी ज्यादा हो जाएगा जहां आप कहा सकते हो ओ रे के equal आने लग जाएगा जी ओर रे के equal आ रहा है मतलब कि caneda balsam से ज्यादा हो रहा है का भी total internal reflection हो जाएगा और वो यहां से back reflect कर जाएगी अब इसमें से पास नहीं होगी वो back reflect कर जाएगी ठीक है जिसके करण हमें कोई यहां light दिखेगी नहीं क्योंकि औरे भी यहां से back reflect कर गी तो no light will emerge from the Nicole prism Nicole prism से कोई भी light नहीं लिख लेगी ठीक है तो इसलिए हमें जो यह angle होता है ना light का Nicole prism के ओपर जो हम light fall कर रहे हैं उसका angle हमें रखना चाहिए 14 degree पर रखना चाहिए ठीक है जैसे बहुत ज्यादा हो जाता है तो उसके इसमें क्या होगा जो यह इरे है ये इसमें से जो है पास नहीं करेगी और जो ये एंगल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है तो जो ये औरे है ये इसमें से पास कर जाएगी तो हमें तो औरे को eliminate कराना था ना पर angle कम होने के कारणी यहाँ जो औरे है वो भी इसमें से पास हो जेगी तो फिर इस निकॉल प्रिसम का क्या ही काम है ठीक है जो औरे eliminating नहीं हो रही तो यह limitations होती है किसकी निकॉल प्रिसम की कि ज्यादा angle पर जो जाती है fall तब हमें क्या मिलता है हमें कोई light नहीं मिलती और जो जाता कम एंगल पर फोलो जाती है यह light as source जो आ रही है तो हमें दूने erase मिल जाती है और यह और इरे भी ठीक है बट हमें सिरफ इरे चाहिए होती है तो यह limitations की अब हम बात करते है निकॉल प्रिसम के यूज की जो मैंने आपको समझाया है ठीक है वही मैंने इन पैराग्राफ में लिखा है ठीक है इन दोनों पैराग्राफ में तो आप यहां से note कर सकते हैं ठीक है कि फर्स्ट पैरग्राफ में मैंने वह बताया कि जब एंगल बहुत ज़्यादा क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है और जय एंगल बहुत जादा हो जाएग सेकेंद में बताया है नेक्स्टल बात करते हैं यूजिज ऑफ निकॉल प्रिसम तो यह तो आपने में करद देता है और यह को यह देखते है कि और हो चुक है चुक ह्ट Cap पिक्व Epic टो उसकर में ये पोलाराइज करता है कि यदि वह हम देखते हैं तो देख लिया कि कैसे लाइट को करता है ठीक है बरकिंग में हम ही देखा है कि लाइट कैसे पॉलराइज होती है और ए prosecutors हो जाती है जिसके कारण हमारी लाइट जो है पॉलराइज के तरह काम करता है जासे हमने देखा था पर एनलाइजर की तरह काम करता था ठीक है जैसे हमने यहां इसको क्या रख दिया यह एक निकॉल प्रिजम हम आन लेते हैं पीए है यह एक क्या रख करेगा पॉलराएज कर देगा लाइट को उसके बाद जो यह पॉलराइज लाइट है वो इसमें से पास होगी और हम यहां maximum intensity देखने पर को मिलेगी light की ठीक है जो आप इस तो थोड़ा सा rotate कर देते हो यहाँ intensity क्या हो जाएगी decrease हो जाएगी और जिए आप इस prism को इस prism के बिल्कुल perpendicular रख देते हो तो यहाँ आपको कोई light ती तीव हमें जो light इसमें से पास घ॥ी तिक थी टीक है वो ही vibrations इसमें पास होती थी जो इस justesa के क्या होती थी लोगती थी थी ठीक है इसी तरह यहां इस अन्होंट राइज लाइट जो हम की यौपर फाल कर वाएंगे उसकी वह से पास होंगी जो इसके जो यह वहली एक्सिस है प्रिंसिपल ऌक्षं की एक्सिस है जहां फिर यह प्रिंसिपल प्लेन है इसमें से पास होगी ठीक है तो यह जो इस जाएक तो यह बिल्कुरति कर देते हो जो हिसको शाये थोड़ा सा यह तो गया नहीं हो इसके perpendicular कर देते हो, तब आपको यहाँ कोई भी light देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, तो यही आपकी है, uses of nickel prism, polarize करने के काम आता है, और analyze करने के काम आता है, ठीक है, तो यह लिख रखा है, जो मैंने यहाँ आपको समझाया है, तो आप यहाँ से देख के लिख सकते हो, ठीक crystals के बारे में की वो क्या होते हैं, ठीक है,